कोरोना काल में रुके वे विकास कारियों की मौडिफाइड लॉकडाउन में रफ्तार बढ़ेगी इसको लेकर उपमुख्यमंत्री सचीन पाइलेट ने कहा है कि 20 अपरेल के बाद P.W.D. प्रदेश में सड़क विकास के 2678 कारे शुरू करेगा कोरोना महामारी के कारण प्रदेश में रुके वे सड़क विकास कारे मौडिफाइड लॉकडाउन में शुरू हो सकेंगे उन्होंने बताया कि P.W.D. ने आगामी समय में शुरू होने वाले कारियों की रूपरेखा तयार कर ली है जिसके अनुसार 20 अप्रेल के बाद करीब 3,700 करोड रूपे से अधिक लागत से लगभग 8,590 किलोमेटर लंबाई की सड़कों के विकास कारे करवाए जाएंगे पाइलेट ने बताया कि रूलर इंफ्राइस्ट्रेक्चर डेवलेपेंट फंड योजना में 699 सड़कों के विकास और नवीनी करण के लिए 383 करोड रूपे की नाबाट से स्विकृति जारी हो चुकी है जिसकी निवीदाएं आमंतरित की जाएंगी इस योजना के तहट लगभग 2252 किलोमेटर लंबाई की सड़कों का विकास होगा उन्होंने बताया कि शिक रही पर योजना के मताबिक कुछ 2240 किलोमेटर लंबाई की सड़कों का नवीनी करण कराए जाएगा पाइलेट ने बताया कि प्रधान मंतरी ग्राम सड़क योजना के तीसरे चरण में भी 2200 किलोमेटर की सड़कों के अपग्रेडेशन के 237 कारियों के लिए 1140 करोड रुपे के स्यूकरती जारी की गई है जिसकी निवीदाएं आमंतरित की जारी है पाइलेट ने कहा कि करोना महामारी के चलते लॉकडाउन की गाइडलाइन की पालना करना जरूरी है